टेस्ट चैंपियनशिप के तहत न्यूजीलैंड दौरे पर 21 फरवरी से खेले जाने वाले दो टेस्ट मैचों की सीरीज से पहले ही भारतीय टीम के युवा विकेटकीपर बल्लेबाज Rishabh pant ने अभ्यास मैच में तूफानी बल्लेबाजी कर तहलका मचा दिया है। Rishabh pant ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि वह भारत ही नहीं बल्कि क्रिकेट जगत के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज हैं। दोस्तों, अगर आप Rishabh pant को विश्व का सबसे बेहतरीन विकेट कीपर बल्लेबाज मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बता दें, इससे पहले खेले गए तीन मैचों की वनडे सीरीज में Rishabh pant का चयन होने के बावजूद उन्हें अंतिम ग्यारह में शामिल नहीं किया गया। यही वजह है कि भारतीय टीम वनडे सीरीज हार गई। Rishabh pant भारत के इकलौते ऐसे बल्लेबाज हैं जो हारे हुए मैच में भी जीत दिलाने का मादा रखते हैं। पंत के अलावा पिछली पारी में सस्ते में आउट होने वाले मयंक अग्रवाल और पृथ्वी शाह दूसरी पारी में जबरदस्त बल्लेबाजी की। पृथ्वी शाह ने छह चौके और एक छक्के की मदद से उनतालीस रन बनाए, जबकि मयंक अग्रवाल दस चौके और तीन छक्के की मदद से इक्यासी रन बनाए। इससे पहले मैच के पहले दिन भारत की तरफ से चेतेश्वर पुजारा और हनुमा विहारी ने शानदार बल्लेबाजी की। 211 गेंदों पर चेतेश्वर पुजारा ने तिरानवे रन बनाए, जबकि हनुमा विहारी 101 रनों की शतकीय पारी खेली। कुल मिलाकर देखा जाए तो भारत के सभी बल्लेबाज जबरदस्त फॉर्म में हैं। खासतौर पर Rishabh pant को लेकर भारतीय फैंस काफी उत्साहित हैं। Rishabh pant के फैंस की तरफ से दावा किया जा रहा है कि वह भारत की तरफ से टेस्ट क्रिकेट में सबसे बड़ा व्यक्तिगत स्कोर का रिकॉर्ड बना सकते हैं। अभ्यास मैच में Rishabh pant की ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी देखकर न्यूजीलैंड के गेंदबाजों को टेस्ट सीरीज में हार का डर सता रहा है। टेस्ट क्रिकेट में सबसे बड़ी पारी खेलने का रिकॉर्ड वेस्टइंडीज टीम के पूर्व दिग्गज बल्लेबाज ब्रायन लारा के नाम दर्ज है। Rishabh pant के मौजूदा फॉर्म को देखकर कयास लगाया जा रहा है कि न्यूजीलैंड के खिलाफ मौजूदा टेस्ट सीरीज में 400 से ज़्यादा रनों की पारी खेल सकते हैं।